Namaskar dosto, मैं विक्रम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल VK math पर। तो आज का जो ये वीडियो है दोस्तों, Indian Army GD की मैथमेटिक्स के लिए अनुपात समानुपात का पार्ट फोर है, जिसमें हम इसके क्वेश्चन सोल्व करने वाले हैं। इससे पहले के तीन पार्ट में दोस्तों हमने इसकी ट्रिक बताई है, इसके क्वेश्चन भी हमने सोल्व किए हैं। तो अगर वो वीडियो आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर क्लिक करके वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर हम इसके क्वेश्चन लेते हैं और उन्हें हम सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो पहला क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार से है। तीन मित्र छह सौ चौबीस रुपए को आपस में एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार के अनुपात में बांट लेते हैं तो तीसरे मित्र का अंश है। यहाँ पर हमें ये ज्ञात करना है कि जो तीसरा मित्र है उसके कितने रुपए हैं, यानी कि उसके अनुपात से हमें ये देखना है कि उसे कितने रुपए मिलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए अनुपात हमें दिया गया बटे में, जैसे एक बटे दो अनुपात एक बटे तीन अनुपात एक बटे चार। तो इसे दोस्तों सही करने के लिए हमें क्या करना होता है, जो अनुपात के हर में हमें संख्याएं दी गई है उनका हमें एलसीएम ज्ञात कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए दो, तीन और चार का एलसीएम होता है बारह और उस एलसीएम से सभी को गुणा करा देना है। तो यहाँ पर देखिए एक बटे दो का गुणा बारह से कराएंगे, एक बटे तीन का गुणा बारह से और एक बटे चार का गुणा बारह से। तो दो का भाग बारह में छह बार जाएगा, तीन का भाग बारह में चार बार जाएगा और चार का भाग बारह में तीन बार जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों इसका सही अनुपात हो जाएगा छह अनुपात चार अनुपात तीन। तो ये अनुपात हमने ज्ञात कर लिया। इसके बाद में देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें तीसरे मित्र का अंश देखना है कि कितना उसका आएगा, जिसके लिए दोस्तों अनुपात तीन है। और इसके लिए मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि जब हम भाग निकालते हैं किसी भी राशि का तो वहां पर हम क्या करते हैं, जिसका हम निकाल रहे हैं उसका अनुपात हम ऊपर रखते हैं, बटे में सभी अनुपातों को हम जोड़ देते हैं। तो छह प्लस चार प्लस तीन, ठीक है, तीनों अनुपात हमने ऐड कर दिए। गुणा में हम वो राशि रखेंगे जो राशि हमें दी जाती है। तो यहाँ पर छह सौ चौबीस रुपये हमें दिए गए हैं, तो यहाँ पर हम छह सौ चौबीस रखेंगे। अब इसे हम सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए तीन है, बटे में देखिए क्या हो जाएगा, छह चार दस और तीन तेरह, तो तेरह और गुणा में हो जाएंगे छह सौ चौबीस। अब इसे हम सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए तेरह का भाग हम लगाएंगे छह सौ चौबीस में, तो इसमें भाग जाएगा अड़तालीस बार, अड़तालीस का गुणा हम तीन से करा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों एक सौ चौवालीस। तो एक सौ चौवालीस रुपये यहाँ पर तीसरे मित्र का अंश होगा, जो यहाँ पर हमें दिया गया है डी ऑप्शन में। तो यहाँ से हमारा डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इस प्रकार से इसे क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका अगला क्वेश्चन हम सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार से है। ग्यारह रुपये प्रति किलोग्राम के चावल एवं उन्नीस रुपये प्रति किलोग्राम के चावल को किस अनुपात में मिलाया जाए ताकि मिश्रण का मूल्य पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम हो जाए। तो इस प्रकार के दोस्तों क्वेश्चन करने के लिए इसका एक आसान तरीका है, एक आसान ट्रिक है कि यहाँ पर देखिए हम रखेंगे ग्यारह रुपये प्रति किलो के चावल यहाँ पर दोस्तों उन्नीस रुपये प्रति किलो। और यहाँ पर देखिए जो मिश्रण है वो होना चाहिए पंद्रह रुपये प्रति किलोग्राम का, तो यहाँ पर हम बीच में रख देंगे पंद्रह, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ हमें तिरछा संख्याओं को घटाना है, ठीक है, जो बड़ी संख्या है उसमें से छोटी संख्या। तो यहाँ पर देखिए उन्नीस में से हम क्या करेंगे, पंद्रह घटाएंगे इधर की तरफ, तो उन्नीस माइनस पंद्रह होगा। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, पंद्रह बड़ी संख्या तो पंद्रह में से ग्यारह घटा देंगे, तो पंद्रह माइनस ग्यारह। अब यहाँ पर देखिए उन्नीस में से पंद्रह घटाएंगे चार बचेगा, अनुपात में हो जाएगा पंद्रह में से ग्यारह घटाएंगे चार। अब चार से चार कटेगा, यानी कि यहाँ पर भी एक आएगा, यहाँ पर भी एक आएगा, तो एक अनुपात एक हमारा आंसर हो जाएगा जो हमें दिया गया है ए ऑप्शन में। तो यहाँ से हमारा ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन आप आसानी से सोल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका अगला क्वेश्चन हम सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार से है। स्कूल ए, बी व सी के छात्रों का क्रमशः अनुपात पांच अनुपात चार अनुपात सात है। यदि स्कूलों में छात्रों की संख्या में क्रमशः बीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत की वृद्धि होती है तो स्कूल ए, बी व सी में छात्रों का क्रमशः अनुपात कितना हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन हम कैसे सोल्व करेंगे। यहाँ पर दोस्तों हमें ए, बी और सी का अनुपात दिया गया है तीनों स्कूलों का। यहाँ पर है देखिए ए का पांच, बी का है चार और सी का है सात। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, जो यहाँ पर दोस्तों छात्रों की संख्या में वृद्धि हो रही है प्रतिशत में, उसका गुणा हमें इस अनुपात के साथ में करा देना है। लेकिन किस तरीके से हम कराएंगे, जैसे यहाँ पर देखिए ए के लिए बीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है तो यहाँ पर सौ में बीस हम जोड़ेंगे तो एक सौ बीस होगा, बटे में हम सौ रखेंगे, उसका गुणा अनुपात के साथ हम कराएंगे। तो यहाँ पर देखिए पहले हम ए के लिए निकालते हैं, तो ए का अनुपात पांच यहाँ पर हमें दिया गया है, तो पांच का गुणा हम कराएंगे एक सौ बीस बटे सौ, क्योंकि बीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है। अब यहाँ पर दोस्तों बी के लिए हम निकालेंगे तो बी के लिए पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा चार गुणा सौ में हम पच्चीस ऐड कर देंगे तो एक सौ पच्चीस हो जाएगा, बटे में सौ हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से सी के लिए ज्ञात कर लेंगे, जिसके लिए वृद्धि है बीस प्रतिशत और इसका अनुपात है दोस्तों सात, तो सात गुणा एक सौ बीस बटे सौ। अब इसे हम सोल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक शून्य से एक शून्य को कटाएंगे, पांच का भाग दस में दो बार जाएगा और दो का भाग बारह में छह बार जाएगा, तो छह बट्टे यहाँ पर एक होगा अनुपात। यहाँ पर दोस्तों चार का भाग हम लगाएंगे सौ में तो ये जाएगा पच्चीस बार, पच्चीस का भाग हम लगाएंगे एक सौ पच्चीस में तो ये भाग जाएगा पांच बार और बटे में हो जाएगा इसके भी एक। अनुपात में यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दोस्तों एक शून्य से एक शून्य को कटा देंगे, दो का भाग बारह में जाएगा छह बार, दस में जाएगा पांच बार, तो सात का गुणा छह से बयालीस और बटे में हो जाएगा पांच। अब यहाँ पर देखिए जो अनुपात हमारे पास आए हैं वो यहाँ पर दोस्तों भिन्न में हमें दिए गए हैं, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इन्हें सरल कर लेंगे किस तरीके से, जैसा कि पहले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था। यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, जो हर में हमें संख्याएं दी गई है उनका हम एलसीएम ले लेंगे। तो यहाँ पर है एक, एक और पांच, जिसका एलसीएम आएगा पांच, तो पांच से हम गुणा करा देंगे, इसे भी पांच से गुणा करा देंगे और इसे भी पांच से गुणा करा देंगे, तो पांच से पांच कटेगा। यहाँ पर देखिए क्या होगा, छह का गुणा पांच से तीस हो जाएगा, अनुपात पांच का गुणा पांच से पच्चीस हो जाएगा, अनुपात यहाँ पर दोस्तों केवल बयालीस रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो अनुपात है वो आया है तीस अनुपात पच्चीस अनुपात बयालीस, जो हमें दिया गया है इसके बी ऑप्शन में, तो यहाँ से हमारा बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों ऐसे क्वेश्चन भी आप आसानी से सोल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका अगला क्वेश्चन हम सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार से है, यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन व बी अनुपात सी बराबर पांच अनुपात सात हो तो ए अनुपात सी का मान क्या होगा। यहाँ पर हमें ए अनुपात सी का मान ज्ञात करना है और यहाँ पर दोस्तों हमें ए बी का दिया गया है, फिर से बी सी का दिया गया है। तो इस प्रकार से जब हमें क्वेश्चन दिया जाता है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों सभी को अनुपात में लिख लेंगे। तो ए अनुपात बी अनुपात सी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए पहले हमें दिया गया है ए अनुपात बी जो है यहाँ पर दो अनुपात तीन, तो ए की जगह हम दो रख देंगे, अनुपात बी की जगह हम तीन रख देंगे। यहाँ पर दोस्तों सी का मान हमें नहीं दिया गया है तो इसके लिए हम छोड़ देंगे। अब आगे देखिए हमें दिया गया है बी अनुपात सी, तो बी का है पांच, तो बी के नीचे हम लिखेंगे यहाँ पर पांच, अनुपात में सी का दिया गया है तो सी के नीचे लिखेंगे सात। अब यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर दोस्तों ये जो खाली मान हमने छोड़े हैं यहाँ पर भी हमें मान लगाने होंगे। तो यहाँ पर क्या मान हमें लगाने हैं, यहाँ पर दोस्तों देखिए वही मान हमें भरने हैं जो इसके ज्यादा निकट है। जैसे यहाँ पर देखिए सी का मान हमें चाहिए इसके अनुपात में, तो यहाँ पर देखिए तीन इसके पास में है तो तीन यहाँ पर हम रख देंगे, ठीक। और यहाँ पर देखिए हमें ए का मान चाहिए, यहाँ पर देखिए ए के पास है पांच, तो यहाँ पर हम पांच रख देंगे, ठीक है। अब यहाँ हमें क्या कराना है, यहाँ पर दोस्तों सीधा हमें इनका गुणा करा देना है। तो दो का गुणा हम कराएंगे पांच से, ठीक है। अनुपात में यहाँ पर देखिए तीन का गुणा हम पांच से कराएंगे, अनुपात में यहाँ पर देखिए तीन का गुणा सात से कराएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो का गुणा पांच से दस हो जाएगा, अनुपात तीन का गुणा पांच से पंद्रह हो जाएगा, अनुपात तीन का गुणा सात से इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अनुपात आया है, ए का है दस, बी का है पंद्रह और सी का है इक्कीस। क्वेश्चन में हमें दिया गया कि ए अनुपात सी का मान होगा, तो यहाँ पर ए का मान हम ले लेंगे, यानी कि ए अनुपात सी हम ज्ञात करेंगे, तो ए का हो जाएगा दस, अनुपात सी का यहाँ पर हो जाएगा इक्कीस, तो दस अनुपात इक्कीस ए अनुपात सी होगा, जो हमें दिया गया है डी ऑप्शन में, तो यहाँ से हमारा डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आगे आने वाले वीडियो देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मैं मिलता हूं दोस्तों आपको इसी की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।